त्रिपूरा के सीम मानिक शाहाजी के साथ माता बाड़ी गए वहां उन्होंने माता अच्छा काम अच्छा काम और जलकनल्यानी काम करने में शक्षम रहे यही आश्चिर्वाद आज मासे माँ हमारी जैन्ती दिब्बर्माजी है वह सुपुत्री है पूर्वतन नेता स्वर्गीय श्री इंसी दिब्बर्माजी है चुनाव भी लड़ी की उनिसे आधर्मिय ग्रह्मन की रास्टे अध्यक्षा सभी की मुलाकात हुई सीएम सहाब की मुलाकात हुई और इस मुलाकात में इस भेट वारता में किस प्रकार से आई पी एफटी और भारतिय जनता पाटी दोनों सद्रूड रूप से काम कर सके त्रिपुरा के उन्नयन के लिए त्रिपुरा के उन्नती के लिए काम कर सके इस विशह पर एक बहुत रि जो IPFT से लड़ीती चुनाव हमारी गठवंदन की पार्टनर है और BJP से हमारी दूसरी जनजाती बहन पाताल कन्या जमातिया जो चुनाव लड़ी थी आशराम बाडी से कुछ वोटों से रह गई उन दोनों को MOS का रैंक दिया जाएगा नगम अपने किसी बोड में निगम बो दिन यह निरणावी पाटी ने लिया है इसके साथ साथ मोथा जो यहां की लोकल पाटी है मोथा के नेता श्री पुद्युद जी के साथ भी मुलाकात हुई है उनके भी कुछ सीर्श नित्रतों के साथ हमारे राष्ट्रे अध्यक्ष आदर निश्री जेपी नडडा जी ग बहुत ही शिद्दत के साथ बहुत ही comprehensively उस पर discussion किया गया कि क्या समस्याएं हैं किस प्रकार से इन समस्याओं का निदान किया जा सकता है कैसे जनजातिय सम्मान जो है उसको प्रतिस्थापित किया जा सकता है त्रिपुरा के अंदर इन सब विश्यों को गंभीरता से सुनन के बाद ये निर्ने लिया गया कि IPFT बाकी सब ही जो राजनेतिक दल हैं जो समाजिक दल हैं और मोथा इनके साथ हमारी पाटी एक चर्चा करेगी सीएम साहब ने कहा है कि एक विश्त्र चर्चाव की स्विंखला इनके साथ किया जाएगा और उसके पश्चात समाधान भी निकारा जाएगा और ये समाधान एक ही मंत्र के साथ सबका साथ सबका विकास सबका विश्वास सबके प्रयास इसी मंत्र के साथ निकारा जाएग जैसे कि मैंने आपको बताया इन टॉक्स के बाद CM TRIPURA ने आस्वस्ते किया है कि सभी दनों के साथ, IPFT के साथ, बाकी समाजिक दनों के साथ और मौथा के साथ भी बैट करके ये चर्चा किया जाएगा और सबका साथ, सबका विकास, सबके विश्वास के साथ TRIPURA आगे बढ़ेगा